तो फाइनली फ्रेंड्स यहाँ पे Asus ने बहुत बड़ा अपडेट यहाँ पे निकाल दिया है। जैसे कि यूजर्स में काफ़ी केओस का माहौल बना हुआ था Black Crush issue को लेके, तो उन्होंने काफ़ी हद तक यहाँ पे ठीक करने की कोशिश की है। तो आप देख सकते हैं कंपनी कितना अच्छा इनिशिएटिव ले रही है अपने इश्यूज को सॉल्व करने के लिए और कस्टमर को काफ़ी अच्छा से यहाँ पे सुन रही है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे पास एक और अपडेट आ गया है। जो हमारा पहले वाला वर्जन था वो था 0.47 और यहाँ पे हमारे पास 0.58 यहाँ पे निकल के आ गया है। इसमें आप देख सकते हो जो सबसे बड़ा हाईलाइट है वो है नंबर तीन। यहाँ पे इन्होंने किया है Black Crush issue को सॉल्व, जो ऐसा कंपनी का मानना है कि उन्होंने Black Crush को सॉल्व कर दिया है। इसके अलावा जो इस अपडेट में देखने लायक है वो ये है कि Armoury Crate जो कि पहले आपके पास लैंडस्केप मोड में ही ओपन होता था, वहाँ पे उन्होंने Armoury Crate का पोर्ट्रेट मोड ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये तो थे दो पॉइंट्स इस अपडेट के। तो फटाफट से कर लेते हैं इसको अपडेट और देखते हैं कि ये Black Crush issue solve हुआ है या नहीं।
तो हमने कर लिया है अपने फ़ोन को रीबूट। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ साइड बाय साइड मेरे फ़ोन में यहाँ पे क्या क्या यहाँ पे अपडेट निकल के आई है। ये जो अपडेट है ये 0.58 अपडेट है, पुराने वाला वर्जन था 0.47। कुछ यूजर का मुझे लगता है अभी तक 0.47 भी नहीं आया है। यहाँ पे जो ये वाला अपडेट है मुझे सुबह मिल चुका था 0.58 वाला, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस अपडेट में आप देख सकते हो यहाँ पे पांच यहाँ पे चीज़ें लिखी गई हैं और इनमें से जो हमारे काम की चीज़ें हैं वो सिर्फ दो या तीन हैं। आपको मैं एक एक करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। सबसे पहला जो सब अपडेट किया है वो ये किया है कि इन्होंने Armoury Crate को कर दिया है यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड में। जो पहले जो हमारी Armoury Crate थी वो खुलती थी लैंडस्केप मोड में, हम हमें अपने फ़ोन को घुमाना पड़ता था, लेकिन यहाँ पे अब उन्होंने कर दिया है इसको पोर्ट्रेट मोड में। तो अब आप क्या कर सकते हो, आप अब Armoury Crate को पोर्ट्रेट मोड में चला सकते हो। यहाँ पे साइड बाय साइड आपको मैं दिखा देता हूँ। और जो इस अपडेट का सबसे मेन हाईलाइट है वो है Black Crush issue, जो इन्होंने सॉल्व करने की पूरी कोशिश की गई है। सबसे पहली बात मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे Black Crush issue जो है वो पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ है। ये आपको मैं एक, एक यहाँ पे इमेज दिखा देता हूँ। उन्होंने यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि इस अपडेट को उन्होंने लॉक कर दिया था और उसको पूरी तरह ट्यून नहीं कर पाए हैं और नेक्स्ट अपडेट में आपको पूरा ट्यून करके वो हमें दे देंगे। फिलहाल के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे मैंने नेटफ्लिक्स को ट्राई किया था सारे के सारे स्क्रीन रिफ्रेश रेट पे, तो मुझे वहां पे कोई ब्लैक क्रश देखने को नहीं मिला। और जब मैंने यूट्यूब को ट्राई किया तो वहां पे Black Crush issue था, लेकिन वो सिर्फ तब आता है जब आप ब्राइटनेस को बहुत कम कर लेते हो, यानी कि 20-25%। लेकिन अगर आप ब्राइटनेस को थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हो लाइक 30% से अबव या 50%, तो आपको Black Crush issue नहीं मिलता। मैं यहाँ पे आपको साइड बाय साइड दो फोटोज दिखा देता हूँ, आप चेक कर सकते हो यहाँ पे इन दोनों में कितना बड़ा डिफरेंस दिखा दिया है। और ये दोनों फोटोज ली गई हैं, मैंने आपको जैसे पहले भी पुरानी वाली वीडियो में बताया था एवेंजर एंड गेम के ट्रेलर से। आप देख सकते हो ब्लैक क्रश का पहले वाली इमेज क्या थी और अब वाली इमेज क्या है। और आपको मैं यहाँ पे एक बात और बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप अपना फोन को रीबूट करोगे अपडेट के बाद, तो आप चेक करोगे तो आपका Black Crush issue वहाँ पे कुछ यूजर्स का वहाँ पे शो करता ही रहता है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप अपना फोन एक बार पूरा पावर ऑफ कर दीजिएगा, रीबूट मत कीजिएगा, आप पूरा फोन आप पावर ऑफ कीजिएगा। तो मैंने भी यही किया था और मेरा जब फोन पावर ऑन हुआ तो जो Black Crush issue था वो मेरा काफ़ी हद तक सॉल्व हो चुका है। लेकिन मैं आपको फिर बता रहा हूँ, अभी भी कुछ यूजर्स को ये दिक्कत आ रही है, तो उनके लिए मेरी यही एडवाइस है वो एक या दो अपडेट का भी और वेट कर लें। Asus इसके रिगार्डिंग काम कर ही रही है, वो एक या दो अपडेट में इसको काफ़ी ट्यून करके ले आएगी। तो फाइनली फ्रेंड्स, ये तो थे दो मेजर हाईलाइट्स इस अपडेट में। आप यहाँ पे पढ़ भी सकते हो, मैं आपको शो भी कर रहा हूँ पूरा का पूरा, और इन दोनों ही चीज़ों की वजह से हमारा फ़ोन काफ़ी अच्छा यहाँ पे काम करेगा। तो यहाँ मैं उम्मीद करता हूँ कि Asus अपने एक या दो अपडेट में इसको पूरी तरह से ठीक कर देगी और अपने यूजर्स को काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई कर देगी। और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरा जो ये क्विक अपडेट है System Update के रिगार्डिंग आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये अपडेट अच्छा लगा है तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।